यह दूसरा सब्जेक्ट कर रहे हो तो भी पिछले वाले का रिवीजन करना है जिससे उसको बिलकुल ना भूले ठीक है फिर आपको एक छोटी सी गाइड लेनी है जिसमें प्यार यादव जी की गाइड आप ले सकते हैं उससे प्रेक्टिस करने उसके बाद मौक टेस्ट की तरफ जाना है ना और इनके मैं मतलब अब एस साल से अमने एक और अपडेट किया है है वह भी मैं आपको बता देता हूं यहीं पर कि हमने क्या है कि 3000 का टेस्ट और उनका सॉल्यूशन पहले तम टेस्ट ही देते थे तेस्ट और सॉल्यूशन दोनों दिये हैं इस बार जैस तो उससे भी डेफिनेटली फाइदा क्योंकि करके देखेंगे तो ही तो पता लगेगा कि गलती कहां हो